Katihar जिला की पहचान जूट उद्योग नगरी के नाम से थी।
ये इतना बड़ा मैदान जो आप देख रहे हैं, इसमें कभी बहुत सारी मशीनें एक साथ खनखनाती थीं।
एक हज़ार श्रमिक हम लोग थे उस समय और 25 से 30 टन हम लोग उत्पादन देते थे।
अच्छा। हम उस समय Bihar की उसी Jute Mill में खड़े हैं जो इस हाल में है।
LlallantopChunav Yatra powered by ITC Sunrise मसाले, स्वाद Bihar का।
नमस्ते, मेरा नाम सिद्धांत है और इस समय हम Katihar में हैं। Bihar का Katihar, जिसको एक समय तक Bihar की अकेली सरकारी जूट इंडस्ट्री के का अधिष्ठाता होने का खिताब जिसके पास था। Bihar का Katihar, जहाँ पे जूट की रस्सियाँ बनाई जाती थीं, जूट की खेती जो अब भी होती है लेकिन उससे जूट की रस्सियाँ बनाई जाती थीं। Bihar का Katihar जहाँ पे भारी संख्या में मजदूर काम करते थे, कई खबरों पे मजदूरों की संख्या पाँच हज़ार बताई जाती है। हम उस समय Bihar की उसी Jute Mill में खड़े हैं जो इस हाल में है। ये इतना बड़ा मैदान जो आप देख रहे हैं, इसमें कभी बहुत सारी मशीनें एक साथ खनखनाती थीं, बहुत सारा शोर होता था, बहुत सारे मजदूरों के पसीने और उनका कौशल साथ में मिलके कई सारा टन जूट की रस्सियां पैदा करता था। लेकिन समय की करवट ऐसी थी कि रस्सियां बनना बंद हो गईं, मशीनें रुकने लगीं, उनके पुर्जे चरचराने लगे और सरकार को वही लग, सरकार ने वही किया जो सरकार को सही लगा कि मशीन अगर नहीं चल रही है तो मशीनों को बेच दिया जाए। फिर खबरें बताती हैं और लोग दावा करते हैं कि चरचराती हुई मशीनें किसी और फैक्ट्री में जाकर, किसी प्राइवेट जूट फैक्ट्री में जाकर जूट बना रही हैं। सरकारों के उपक्रम फेल होने का लाभ सरकार प्राइवेट उपक्रम उठाते हैं, नीलामी में सस्ते दामों पे मशीनें खरीद के उनको चलायमान बनाते हैं और जो काम सरकारों को करना चाहिए वो प्राइवेट एंटिटीज़ करती हैं। Katihar की Jute Mill की कहानी हम आपको सुनाने वाले हैं, जिसमें बारह सौ करोड़ के पुश के बावजूद, प्रोत्साहन राशि के बावजूद इस Jute Mill को बंद करना पड़ा। क्या मजबूरियां थीं, क्या कहानी है, कैसे शुरू हुई, हम इन लोगों से जानेंगे जो फ्रेम में मेरे पीछे खड़े हैं। ये सभी लोग उस मजदूर संघ से ताल्लुक़ रखते हैं जो आ, इस Jute Mill के मजदूरों को रिप्रेजेंट करता है। वो Jute Mill के मजदूर अब नहीं हैं पिछले लगभग लगभग आठ सालों से। क्या है कहानी, कैसी है, हम इस मजदूर संघ के अध्यक्ष विकास जी, सुधीर जी और उनके बाकी साथियों की ज़बानी सुनना समझना चाहेंगे। आ, सर पहले ये बताइएगा, आ, मैं पहले विकास जी आपसे बात करता हूँ, फिर सुधीर जी आपके पास आऊँगा, ठीक है?
साल 1935 ये Jute Mill शुरू होती है। क्या शुरू होने की कहानी क्या है?
नहीं, 1935 में Katihar में भारत सरकार के RBHM Jute Mill की स्थापना हुई।
हम्म,
उस समय एक कोलकाता के उद्योगपति राय बहादुर हरदत्तमल मोतीलाल अग्रवाल जी लिए थे और उनके नेतृत्व में मिल चलने लगा।
हम्म, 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 अच्छा।
1935 में स्थापना हुई और मिल चलते चलते जाके 1978 में 80 में भारत सरकार ने उसको अधिग्रहण कर लिया।
भारत सरकार ने 78 में अधिग्रहण किया इसका।
78-80 के बीच में अधिग्रहण कर लिया।
ठीक है। अब सुधीर जी, मैं इस पे आपको टोकूंगा। सुधीर जी, ये कहानी थोड़ी सी बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से।
निश्चित, निश्चित।
सुधीर जी, जो आप बता रहे थे सुधीर जी कि कैसे प्रधानमंत्रियों के कार्यकाल में इस Jute Mill की कहानी आगे बढ़ी, वो जरा बताइए।
ऐसा है, ये Jute Mill जो है ये राय बहादुर हरदत्तमल चमड़िया जी की थी।
हाँ हाँ।
तो 1977 में मोरारजी देसाई देश के प्रधानमंत्री बने थे और उस समय ये उद्योग बंद पड़ी हुई थी मजदूरों का बकाया वेतन के एवज में। तो यहाँ के उस समय स्थानीय सांसद युवराज सिंह जी थे, जिन्होंने जो तारिक अनवर को हराए थे और अपने कार्यकाल में, अपने सरकार में, अपने सरकार के विरुद्ध उन्होंने आमरण अनशन किया था संसद भवन में, जो शायद गांधी जी के लेवल का उन्होंने अनशन किया था।
तारिक अनवर को हराए थे। अच्छा।
और उस अनशन के बाद में बंगाल की कुछ जूट मिलें थी जो भारत सरकार अधिग्रहण कर रही थी, उसी, उसी क्रम में युवराज सिंह के प्रयास से ये Katihar का भी RBHM Jute Mill को गवर्नमेंट ने अपने अधीन में लिया और लेने के बाद में इसको चलाने का काम किया, जो 1978 से 1980 में जाके पूर्णतः भारत सरकार के अधीन ये फैक्ट्री हो गई।
ठीक है। आप लोग उस समय काम करते थे यहाँ पे? अठहत्तर अस्सी में काम करते थे यहाँ पे?
जी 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 जी
मतलब मैं जानना चाह रहा हूँ जानकारी के लिए, आप लोग करते क्या थे उस समय, क्या क्या काम थे आप लोगों के?
बोरा बनता था, जूट मिल में बोरा बनता था
बोरा बनता था यहाँ पे। अच्छा, अलग अलग काम बटे होंगे, जैसे आप किस लाइन पे काम करते थे, आप किस लाइन पे काम करते थे, या आप लोग कैसे काम करते?
जी। हाँ, जैसे स्प्रिंग था, म-, पावर हाउस था, तो हर तरह का चार पांच फैक्टर था, उसमें उस टाइप के लोग काम करते थे, उस हिसाब से काम करते थे।
अलग अलग लाइन। हाँ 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 हाँ। तो कितना मेहनताना मिलता था उस समय जब प्राइवेट पब्लिक सेक्टर होने के पहले आप लोग को कितना मेहनताना मिलता था?
Bihar सरकार की न्यूनतम मजदूरी जो होता था, हमको लगता है कि सात आठ हज़ार रुपया हम लोग को मिलता होगा उस समय में।
हम्म,
नहीं नहीं, नहीं, उस उस टाइम में बहुत कम था।
चार सौ
हम्म।
हाँ, तो आप पहले से स्टार्टिंग के पूछ रहे हैं?
टोटल कितना था हम लोग को
हाँ हाँ, स्टार्टिंग के समय
स्टार्टिंग में जो है बीआरएस के पहले उस टाइम में माने पर डे हम लोगों को जो था अस्सी रुपया के हिसाब से दिया जाता था।
बीआरएस के पहले
सप्ताह
नहीं नहीं, सप्ताह नहीं, per day,
per day, per day,
पर
पर डे
पर डे एक दिन का अस्सी रुपया मिलता
पर डे।
अस्सी रुपया उस उस टाइम में वो मिलता था।
था। अच्छा अच्छा, शुरुआती जो था, ठीक है।
शुरुआत।
और सरकार ने जब ले लिया अस्सी में, तो उसके बाद कितना मिलना शुरू हुआ आप लोगों को? आप लोग सीनियर हैं, आप लोग को तो
दो दो सौ पंद्रह रुपया हम लोग को मिलता।
सरकार के लेने के बाद अस्सी में जब सरकार ने ले लिया।
हाँ हाँ सर, हाँ, दो सौ पंद्रह रुपया रोज़ मिलता था, रोज़।
अच्छा।
हाँ, उसको उसको महीना में उसको कन्वर्ट कराना चाहे हम लोग, लेकिन महीना में नहीं किया, पंद्रह पंद्रहिया में हम लोग को हम लोग को पैसा पेमेंट किया।
हम्म। यानी आप लोग सुबह से काम शुरू करते होंगे, पंच करते होंगे,
आठ घंटा।
आठ घंटा काम करते थे।
आठ घंटा आठ घंटा काम करते होंगे और पंद्रह दिन पे पैसा कलेक्ट करना होता।
हाँ पंद्रह दिन पर पैसा हम लोग को पेमेंट हो जाता था।
हमको कोई बता रहा था कि Katihar की Jute Mill जो है उसका उसके सायरन से यहाँ के लोगों की दिनचर्या चलती थी।
हाँ हाँ
निश्चित रूप निश्चित रूप
हाँ क्या कहानी है?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
निश्चित रूप से। देखिए, जूट Jute Mill जो है, Jute Mill में तो Katihar, आपको पहले भी बताया कि Katihar जिला की पहचान जूट उद्योग नगरी के नाम से थी।
यहाँ
हाँ।
एक समय था जब Katihar जिला को काफ़ी विकसित रूप में जाना जाता था Jute Mill के हिसाब से, और एक समय है जब Katihar जिला जूट उद्योग विहीन हो गई है।
हाँ।
तो सायरन क्या होता था कि हम लोग के मिल में जब सायरन बजता था तो श्रमिक उस सायरन की आवाज़ से तैयार होकर मिल में नियत समय पर काम करने आ जाते थे।
हाँ। हाँ।
तो सायरन ही बताता था कि अब हम लोग का ड्यूटी हो गया है और हम लोग को काम पर जाना है।
हम्म। और खत्म होते समय ही बसता होगा।
और हाँ जी,
तीन सायरन बजता था।
हाँ?
तीन सायरन।
अच्छा।
पहला सायरन में आप तैयार होइए उठिए।
हाँ।
दूसरा सायरन में तैयार हो जाइए तीसरा टर्न में आप अंदर पहुँच जाइए गेट के अंदर घुस जाइए।
गेट के अंदर घुस जाए।
गेट के अंदर घुस जाइए।
हाँ बाहर नहीं फिर तीसरा सायरन के बाद
हाँ।
जैसे सवेर में छः बजे ड्यूटी हुआ
आप
हाँ।
तो साढ़े पाँच, पौने छः और छः, तीन सायरन बजता।
छः।
मजदूरों को उठाना है, काम अपने समय से शुरू हो जाए फ़ैक्ट्री में।
एक अलग उत्साह था सायरन का, लगता था कि बहुत बड़ी जवाबदेही है। नहा धो के तैयार होके बाल बच्चा परिवार चाय लेके पान लेके खड़ा रहता था कि अब ड्यूटी पर हमारे अभिभावक को, हमारे गार्जियन को जाना था। और हम लोग पूरे उत्साह के साथ जाते थे, सायरन की आवाज़ से आते थे और सायरन की आवाज़ से जाते थे। तो Katihar में भी सायरन से Katihar शहर गूंजता था इस
तीन शिफ्ट में मिल चलता।
अच्छा ये जो हाँ अच्छा ये जो इलाका है पूरा इतना बड़ा बंजर इलाका जो दिख रहा है अभी हमको, यहाँ पे मशीनें क्या यूनिट्स लगी हुई थी एक के पीछे एक, क्या
सायरन की आवाज़ से।
हाँ, यूनिट्स लगी हुई,
था?
जी।
पूरी यूनिट्स लगी हुई थी। जहाँ आप खड़े हैं यहाँ से जूट का चलना स्टार्ट होता था और बाकी हर आपको जाके उसका कैटेगरी था, उसका प्रोसेस था, हर टाइप का मशीन था, ब्रेकर था, सॉफ्टनर था, स्पिनिंग था, ड्राइंग था, लूम था, फिनिशिंग था, प्रेस था, जहाँ पे उसको गठिया उठिया बांधा जाता, पूरा प्रोसेस था यहाँ से लेके वहाँ तक।
हम्म। और इसके बाद यहाँ से ही निकल जाता था ट्रकों में लद के।
हाँ, यहाँ से वहाँ पे रेलवे लाइन लगी हुई थी,
वहाँ वहाँ लाइन था,
सामने?
वो रे, हाँ वो रेलवे लाइन लगी हुई थी वहाँ से।
हाँ वहाँ लाइन था, वहाँ बोगी आता था,
मालगाड़ी मालगाड़ी।
हाँ, बोगी मिल
अच्छा Vijay एकदम सामने है रेलवे लाइन, ठीक है? हाँ तो वहाँ पे सामने रेलवे लाइन थी, वहाँ छोटी लाइन लगी, छोटी लाइन होगी वो।
हाँ, छोटी लाइन थी उस
हाँ उस समय छोटी
हाँ हाँ।
समय, तो उस समय छोटी लाइन में आती थी ट्रेन, ट्रेन लगती थी, यहाँ लोड होता था, यहाँ से पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश, वो जूट का जो थैला होता था जिसमें खाने वाले अनाज को भरा जाता था, जैसे गेहूँ हो गया, चावल हो गया, ये सारा चीज़ भरा जाता था, वो गवर्नमेंट ही लेती थी।
हम्म। कितना कमा कितना बनाता था दिन में, आप लोग कितने लोग कितना टन बनाते थे जूट?
ल- लगभग आपको पच्चीस से तीस टन
तीस टन
एक दिन में।
एक दिन।
हाँ एक दिन में।
तीस टन माल तैयार होता था।
लगभग एक हज़ार मजदूर थे,
एक हज़ार मजदूर।
हाँ,
एक हज़ार श्रमिक हम लोग थे उस समय, और पच्चीस से तीस टन हम लोग उत्पादन देते थे पर डे।
अच्छा अच्छा, मैं मैंने वहाँ देखा ये बाहर वो जो जिसमें चिमनी लगी हुई है, वो एक चिमनी जो लगी हुई है, वो क्या है? वो पावर हाउस है।
नहीं नहीं, वो पावर हाउस के बगल में वो बॉयलर था वहाँ पे लंका सर। तो ये पावर हाउस पहले जो था वो जैसे एनटीपीसी में टारबाइन चलता है, वैसे पहले यहाँ टारबाइन चलती थी कि खुद अपना बिजली पैदा करके इसको चलाया जाता था।
हाँ, अच्छा,
लेकिन गवर्नमेंट का बाद में रूल आया कि नहीं, बिजली आपको हमसे ख़रीदना ही पड़ेगा, तो उस टारबाइन को बंद करके फिर यहाँ जनरेटर लगाया गया और बाहर से इलेक्ट्रिक सप्लाई लिया गया। जी।
तो ये बंद हो गया। ठीक है, अब 80 में जो सरकार ने ले लिया, मैं फिर से इतिहास पे आ जा रहा हूँ। 80 में सरकार से ले लिया, 80 से लेकर साल उन्नीस सौ अट्ठानवे तक, जब से देश में सरकार बदलती है, उन्नीस सौ निन्यानवे मान लीजिए, निन्यानवे तक जब देश में सरकार बदलती है, अटल बिहारी वाजपेयी की वो फुल टर्म सरकार आती है एनडीए की, उस समय तक क्या हुआ, उस समय तक कैसे चला इस jute mill?
Jute mill सही ढंग से चल रही थी। Jute Mill में कोई भी न नुकसान था न कुछ था। अब Jute Mill का अपना ये सरकार का एक रवैया है कि आपको जूट भी खरीदना है तो हम ही खरीदना है, आप किसान से नहीं खरीद सकते हैं। कोई पार्ट्स भी खरीदना है तो हमारे हम ही खरीद के आपको देंगे। तो उस ढंग से अफसर लोगों का जो लूट मचा था, वो लूट के कारण फैक्ट्री का स्थिति खराब होना स्टार्ट हो गया।
अच्छा,
हाँ, उसके बाद में फिर अटल बिहारी वाजपेयी जी आए। अटल बिहारी वाजपेयी जी के शासनकाल में एक नीति बनी कि आपको जाके वीआरएस का एक स्कीम बना, वीआरएस के स्कीम के तहत सभी को हटाया गया। उसके हम लोगों ने वीआरएस लिया।
वीआरएस आप लोगों ने लिया।
उसके बाद वीआरएस के बाद में फिर नेक्स्ट सरकार कांग्रेस की आई, तो उस समय फिर फैक्ट्री को चलाया गया कि नहीं यहाँ के लोगों को रोज़गार मिलना चाहिए, तो पुनः फैक्ट्री चली और फिर नरेंद्र जी की सरकार आई, फिर फैक्ट्री बंद हो गई।
आप लोग किसी तरह से पॉलिटिकली एफिलिएटेड तो नहीं है किसी पार्टी से?
नहीं नहीं
मतलब ये इसलिए पूछना चाह रहा।
नहीं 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 नहीं, ये सच्चाई है, ये सच्चाई है, ये सच्चाई है, इसमें कोई पॉलिटिकल इतिहास नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ सच्चाई है।
नहीं नहीं
एक सेकंड। तो मनमोहन सिंह की सरकार में प्रोत्साहन राशि जो बारह सौ करोड़ की बात होती है, साढ़े बारह सौ करोड़ या बारह सौ करोड़ कुछ ऐसी राशि थी जहाँ तक मुझे याद है, तो वो इसी Jute Mill के लिए आई थी, क्योंकि तीन जूट मिलें थी, एक यहाँ पे, दो बंगाल में।
हाँ, एक इंसान एक खाता,
हाँ?
एक्चुअली एक्चुअली एनजेम
एक इंसान एक इंसान एक खाता, एक R B H M jute mill, तीन का तीनों।
अच्छा।
एक्चुअली एनजेएमसी की छह इंडस्ट्रीज थी पूरे भारत में, इसमें पांच कोलकाता में, एक Bihar में।
हम्म। अच्छा।
जब इसको रिवाइवल किया गया तो दो बंगाल की और एक Bihar की मिल को चलाने के लिए वो पैकेज मिला था।
अच्छा, जब पैकेज मिला तब क्या हुआ?
जो
उसके बाद काम शुरू हुआ यहाँ पे?
फिर अफसरों का लूट मच गया।
नहीं, पैकेज पैकेज जब मिला
अफसर
हाँ,
तो स्पष्ट रूप से बंगाल और Bihar की नीति लागू हुई।
मतलब
मतलब ये कि हमारा जो आरबीएचएम Jute Mill था, इसका हेड ऑफिस था कोलकाता,
आरवीएचएम का फुल फॉर्म क्या गया?
राय बहादुर हरदत्त
राय बहादुर हरदत्त मोतीलाल अग्रवाल, ठीक है।
अच्छा, हाँ
इसका जो हेड क्वार्टर था कोलकाता था, वहाँ एनजेएमसी का कार्यालय था भारत सरकार का, तो भेदभाव नीति अपनाया गया।
हाँ, एनजीएमसी मतलब national jute mill corporation. जी।
National jute mill corporation, वहाँ भेदभाव अपनाया गया और आरबीएचएम Jute Mill के कामगारों के साथ, यहाँ के श्रमिकों के साथ सौतेला व्यवहार किया गया, लूट खसोट की नीति वहाँ अपनाई गई और वो जो पैकेज मिला था रिवाइवल पैकेज, उसको जो है खा पका के सबने खत्म कर दिया। जैसे अभी हम आपको बताए कि यहाँ जो रिवाइवल पीरियड में नई मशीन लगी, अभी देखिए कि आपको बारह चौदह में नई मशीन लगी, सोलह में मिल बंद हो गई, तो मशीन तो नया था बॉस, मशीन नहीं थी, लेकिन आठ जनवरी 2016 में मिल बंद हो गया
हम्म।
और अभी मिल का टेंडर हो गया, भारत सरकार ने टेंडर कर दिया और टेंडर करके वो मशीन जो एक बार चाबी लगाने से चल जाता, उस मशीन को स्क्रैप बनाकर उसका जो है ऑक्शन कर दिया गया, नीलामी कर दिया गया।
हम्म। नीलामी में निकाल दिया गया होगा। कहाँ किसने खरीदी वो मशीनें?
ठीक है, बंगाल का कोई संवेदक है जो उसको ले गया और पूरा देखिए खेत बन गया, मशीन लेके चला, स्क्रैप स्क्रैप में खरीदा, ले जाके देखिए एक स्क्रैप भी मिल गया, आप मशीन से अपना वो Jute Mill भी बना लिया।
वो मशीनें उसके प्राइवेट प्रा, उसके प्राइवेट में प्राइवेट Jute Mill बना लिया ना उसने?
जी जी जी, Jute Mill बैठा लिया।
हाँ।
तो सरकार की ये नीति है कि चलता चलाया हुआ मशीन, रनिंग मशीन को ऑक्शन में करके बेच दिया गया और इसके लिए बंगाल की ये जो एनजीएमसी कोलकाता कार्यालय है पूर्ण रूप से इसका जिम्मेदार है, उसी के चलते हुआ है।
अच्छा।
एक हजार मजदूर यहाँ काम करते थे, उसके बाल बच्चा परिवार पंद्रह से बीस हजार लोग प्रभावित होते थे। Jute Mill में जब हफ्ता मिलता था तो Katihar शहर के सही चौक पर रौनक आ जाती थी, एक उत्साह था कि आज हम लोग को हफ्ता मिलने वाला है। उस उद्योग को जो है सभी जनप्रतिनिधियों ने मिलकर, आपको एक बात बता दें कि हम रिकॉग्नाइज यूनियन के अध्यक्ष हैं, आपको बताया अभी हमने ऑल ट्रेड यूनियन के हम कन्वेनर हैं। हम लोगों ने सभी संयुक्त ट्रेड यूनियन को एकजुट किया और Katihar के सभी जनप्रतिनिधि को, जितने भी जनप्रतिनिधि हैं, विधायक हैं, विधान पार्षद हैं, जिला परिषद अध्यक्ष है, मेयर है, सांसद है, सभी को एकजुट करके हम लोगों ने Katihar से लेकर दिल्ली तक हम लोगों ने गुहार लगाया। उस समय के तत्कालिक आपको ये थे कपड़ा मंत्री स्मृति ईरानी जी, उन्होंने कहा कि अगर Bihar सरकार चलाना चाहे तो हम मिल आपको दे देंगे, आप चला लीजिए। हम लोग वहाँ से आए पटना, आके सुशील मोदी जी डिप्टी सीएम थे, उससे हम लोग मिले कि स्मृति ईरानी जी कपड़ा मंत्री कह रही है कि Bihar सरकार ले ले तो हम चला देंगे, Bihar में भी एनडीए की सरकार, भारत में भी एनडीए की सरकार। लेकिन सुशील मोदी ने इसको गंभीरता से नहीं लिया और जिसका नतीजा है मिल बंद हो गई। और उसके बाद आठ जनवरी बीस सोलह को मिल बंद हुई, मशीन का स्क्रैप हो गया, ऑक्शन हो गया, चला गया। लेकिन मैं आपको कह सकता हूं कि जितना गंभीर यहाँ के श्रमिक हैं, ट्रेड यूनियन है, अगर उतना गंभीर यहाँ के जनप्रतिनिधि रहते तो उद्योग Katihar से नहीं उजड़ता।
और अभी क्या स्थिति है? आप लोगों ने कोई पिटिशन वगैरह डाली, ऐसा कुछ डाला?
अभी बताते हैं आपको, अभी आपको बता दें, देखिए कितना बड़ा बात है सिद्धार्थ जी, आपको आश्चर्य होगा कि भारत सरकार ने आरबीएचएम Jute Mill के मशीन का ऑक्शन कर दिया, लेकिन भारत सरकार ने ये नहीं देखा जब 8 जनवरी 2016 को मिल बंद हुई थी तो यहाँ के 1000 मजदूर का 35 दिन का मजदूरी एक करोड़ सत्ताईस लाख रुपया बकाया है।
हाँ। बताइए ना। जी। आज तक बकाया है?
नहीं, भारत सरकार ने उस पर कुछ नहीं किया। मशीन ऑक्शन कर दिया, ठेकेदार आ गया, मशीन लेने के लिए पूजा किया और वो चाह ले जाने के लिए, ठीक है। लेकिन हम लोगों ने संवेदक को रोका। हम लोगों ने कहा कि नहीं, जब तक मजदूरों का बकाया मजदूरी का भुगतान नहीं हो जाएगा हम लोग यहाँ से एक भी मशीन का नट निकलने नहीं देंगे। संवेदक भला आदमी था, संवेदक हम लोग का साथ दिया। हम लोग तत्कालीन जिला पदाधिकारी से मिले और एसडीओ साहब के नेतृत्व में एक इक्कीस सदस्य और ट्रेड यूनियन का, जिला परिषद का, हमारे जिला पदाधिकारी का और एनजेएमसी के पदाधिकारी का एक, एक इक्कीस आदमी कमेटी बनी और उस कमेटी में निर्णय हुआ कि पार्ट वाइज मजदूरों का हम लोग पेमेंट करेंगे। तो मशीन निकलते रहा, हम लोग का पेमेंट होते रहा। आज आपको बता दें कि मोटा मोटी मजदूरों का मात्र 9 लाख रुपया ड्यूज है, बाकी पंचानवे परसेंट हम लोगों ने अपने प्रयास से, ना कि कोई जनप्रतिनिधि, ट्रेड यूनियन और श्रमिकों के प्रयास से हम लोगों ने अपना मजदूरी पाने का काम किया।
मजदूरी लगभग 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 पट गई है, लगभग लगभग पट गई है।
जी, लगभग लगभग भुगतान हम लोग को हो गई है।
अब मशीनें यहाँ की नीलाम हो गई हैं। अब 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 हाँ जी बोलिए ना।
अब हम लोग को कहना है सिद्धार्थ जी कि बावन से तिरपन एकड़ जमीन आरबीएचएम Jute Mill की है, भारत सरकार की।
इस पूरे इस पूरे परिसर इस एक सेकंड, अरे एक सेकंड, एक सेकंड, थोड़ा सा सम, समझना पड़ेगा।
जी, ये पंद्रह एकड़ है। जी जी
ये टोटल जो एरिया है ये कितना है आरबीएचएम Jute Mill का?
जी, कैंपस कैंपस पंद्रह एकड़ और उसके बाहर जो है कैंपस के बाहर टोटल मिला के तिरपन एकड़ जमीन है।
ठीक है। तमाम स्टोरेज और तमाम जगहें होंगी, सब मिला विला के बफर बफर इला के खाली जमीन होगी।
खाली जमीन, खाली जमीन, खाली जमीन लगभग तिरपन एकड़ जमीन है।
ठीक है।
मशीन चला गया, मजदूर का पेमेंट लगभग हो गया। अब हम लोगों का कहना है कि आरबीएचएम के इस जमीन पर मकई या गेहूं का खेती तो नहीं होने देंगे जब तक हम लोग हैं, नहीं होने देंगे।
नहीं होने देंगे। क्यों?
इसलिए ये औद्योगिक क्षेत्र है, हजारों मजदूर का रोजी रोजगार यहाँ से चलता है। पंद्रह से बीस हजार मजदूर का रोजगार उजड़ गया।
तो सही है कि सरकार कोई उद्योग ही लगाए आप।
हम लोग चाहेंगे कि Bihar सरकार, भारत सरकार सभी एकजुट होकर यहाँ पर इथेनॉल फैक्ट्री लगे या फिर उद्योग लगे या कोई छोटा छोटा उद्योग ऐसा लगे जिससे हम इस क्षेत्र के जो श्रमिक बेरोजगार हुए हैं फिर से उसको रोजगार मिल सके।
एक चीज़ बताइए हमको आराम से, एक चीज़ बताइए समझने के लिए मुझे कि आप लोग कह रहे हैं कि फैक्ट्रियाँ लगे, क्या अभी भी इस पूरे इलाके में, पूर्णिया Katihar के इलाके में जूट पैदा किया जाता है इस इन दिनों? मतलब पैदाइश पैदावार की जाती है?
हाँ हाँ अभी भी पैदा है कोची मैंने सीमान जोगबनी से लेकर के जोबानी के इधर से लेकर समूचा पाटे की खेती होती है इधर।
हाँ, कंटिन्यू कंटिन्यू।
क्या पाटे का खेती कहते हैं उसको लोग?
हाँ पाट पाट पाट।
अच्छा, उसको पाट कहते हैं जूट।
पाट कहा जाता है।
अच्छा,
<laughs> जिसे पटुआ
पटुआ पटुआ
पटुआ।
पटुआ हिंदी में पटुआ और उसे पाट कहा जाए, जूट कहा जाए,
वही जूट हुआ, जूट जूट जूट।
क्वालिटी होता है सब।
उसमें क्वालिटी होता है।
हाँ, बहुत सा क्वालिटी है, चार पांच किस्म का क्वालिटी है। उस पटुआ, एक पटुआ ऐसा होता है जिसका आप देखिएगा मार्केट में जो एक से एक बोरा बनता है, एक से एक थैला बनता है।
तो अभी जितना पटुआ यहाँ पैदा होता है, पाट की खेती जितनी होती है, वो जाता कहाँ है वो?
अभी तो बंगाल जा रहा है सब।
अच्छा, यहाँ नहीं खपता है, बंगाल भेजना पड़ता है।
अब यहाँ हाँ, यहाँ तो अब समूचा कारखाना ही उजड़ गया तो यहाँ पर कैसे चलेगा? पाट का बाहर से पे आता था, जोगबनी से, बंगाल से, हिली से, बॉर्डर पर से, बंगाल का बॉर्डर है ना हिली, वहाँ से भी पटुआ आता था इस R B S M jute mill में।
हाँ हाँ।
पूरा बंगाल का सप्लाई यहाँ आता था, लेकिन आज यह है Katihar जो है उद्योग विहीन होने के कारण आज जो है पटुआ नहीं मिल रहा है। यहाँ पटुआ नहीं।
ये जो सीमांचल है ना बॉस, ये जो Katihar, पूर्णिया, अररिया, किशनगंज है, ये सीमांचल की प्रमुख खेती जूट है। और यहाँ सीमांचल के जूट के खेती से वेस्ट बंगाल के मशीन का पहिया घूमता था, लेकिन बंगाल का पहिया घूम रहा है और Bihar के Katihar जिला का पहिया उजड़ गया। हम लोग औद्योगिक विहीन हो गए।
अच्छा, मतलब मैं एक चीज़ समझना चाह रहा हूँ, जब देश भर में ये बात होती है कि Bihar देश भर में सबसे अधिक मजदूर सप्लाई करता है, है ना, ये कहा जाता है ना, Bihar से सबसे अधिक मजदूर देश भर में जाते हैं काम करने, और फिर उसी समय एक फैक्ट्री है जहाँ पे ये पैदा होता है, इसकी बोरियां बनती हैं
जी।
हम्म।
जी।
और हाँ, यहाँ के ही वो फैक्ट्री बंद कर दी जाती है।
जी।
तो ऐसे में तो मजदूर बाहर ही जाएगा ना Bihar का।
पलायन हो रहा है ना Bihar में, जो मजदूरों का पलायन हो रहा है आप देख रहे हैं, जिसमें हमको लगता है Bihar में अगर सबसे ज़्यादा पलायन हो रहा होगा तो सीमांचल से हो रहा होगा, Katihar से हो रहा होगा।
पलायन तो हो गया।
कोई मुझे बता रहा था अभी कलेक्ट्रेट के पास कुछ पत्रकारों से बात कर रहा था कि बोला कि रात को स्टेशन चले जाइए, आम्रपाली एक्सप्रेस पकड़ने वाले मजदूर।
निश्चित निश्चित लटक के आदमी जाते हैं पंजाब और दिल्ली।
हाँ हाँ, आम्रपाली से ज़्यादा जाता है समूचा लोग लटक के जाता है सीमांचल का, वहाँ का नाम है जोगबनी, अररिया, फारबिसगंज, ये सब होते हुए समूचा का लोग जाते हैं वहाँ बाहर घूमने कमाने के लिए। मजबूरी है, कहाँ अब क्या करेगा, रोजी रोटी नहीं है तो बाहर तो जाना ही होगा।
Bihar में सरकारों को काफ़ी ध्यान देना पड़ेगा यार। ये जी
आपके माध्यम से आपके माध्यम से हम अनुरोध करना चाहेंगे कि जिस Katihar की पहचान जूट उद्योग नगरी के रूप में थी, हम चाहेंगे कि इस पर हमारे जनप्रतिनिधि, Bihar सरकार, भारत सरकार ध्यान दे और Katihar में जो सैकड़ों हजारों मजदूर बेरोजगार हैं, उसके बाल बच्चा भुखमरी की नौबत उत्पन्न हो गई है, तो एक बार फिर से ये जो लोकतंत्र का महापर्व है उसमें भी हम अनुरोध करेंगे कि हमारे Katihar जिला में उद्योग नगरी को बसाने के रूप में जनप्रतिनिधि प्रयास करें और अगर बसता है तो फिर एक बार Katihar जो है जूट नगरी के रूप में विकसित हो जाएगी।
विकास जी, सरकारें ध्यान देती थी, Jute Mill बंद ही ना होती ना।
निश्चित।
सही।
निश्चित।
सरकारों का काम था ध्यान देना। सरकारें ध्यान दे के अपनी छाती पीटती हैं, यहाँ पे जूट की फैक्ट्री बंद हो जाती है।
तो सर हम लोग मजदूर हैं, हम लोग तो गुहार ही लगा सकते हैं।
और जी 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 एकदम हम हम भी गुहारी लगा सकते हैं आपके साथ कि स्थितियों पे ध्यान दिया जाए। अगर सरकारें इन उपक्रमों की ओर थोड़ा ध्यान दे देना तो Bihar को पिछड़ा और Bihar को मजदूर सप्लायर कह रा, का राज्य कह के तंज कर कसने वाले जो लोग हैं उनको एक करारा जवाब दिया जा सकेगा। Bihar की इकॉनमी को स्थापित किया जा सकेगा, Bihar के मजदूरों को और युवाओं को रोज़गार दिया जा सकेगा, बहुत कुछ किया जा सकेगा Bihar में, बशर्ते ध्यान दीजिए जनाब। मैं सिद्धांत हूँ, कैमरे के पीछे और एडिट के पीछे Vijay हैं और आप इस बंद होते वीडियो में Jute Mill की ये तस्वीरें देखिए।